पिक्चर में बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे कि एक जो चरवाहा है, ये बहुत सारे पशुओं के समूह को मतलब किसी एक पशु का जो समूह है उसके साथ जा रहा है उसे चराने के लिए। तो ये जो पशुचारण है ये भी आ, दो तरीके से या दो प्रकार का होता है, आ, उन्हें पालने के तरीके के अनुसार और जीवन निर्वाह या जीवन यापन के तरीके के आधार पर दो प्रकार जो हैं वो इसके दो वर्गीकरण किए जाते हैं। पहला है आपका चलवासी पशुचारण और दूसरा है आपका वाणिज्य पशुपालन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं नोमेडिक हार्डिंग या जिसे हम चलवासी पशुचारण कहते हैं। इसकी क्या विशेषताएं होती हैं या हम किसे कहेंगे? तो चलवासी पशुचारण जो है ये एक पशुओं पर आधारित हम कहें कि जीवन निर्वाह या जीवन जीने की कला है या जीवन यापन करने की आ, आ, हम कहें कि एक तरीका है। फिर जो प्राचीन जीवन निर्वाह व्यवसाय था उनमें से हम एक इसे मान सकते हैं चलवासी पशुचारण को। फिर इसमें जो चरवाहे होते हैं जो अपने पशुओं के साथ चलते हैं, ये चरवाहे अपने भोजन के लिए, आवास के लिए, कपड़ों के लिए, अपने औजार या उपकरण के लिए और यातायात के लिए ये पर्टिकुलर उसी पशुओं पर ही निर्भर रहते हैं जिनको वो पालते हैं। फिर ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगातार प्रवास करते हैं। ये एक स्थान पर स्थायी रूप से नहीं रहते हैं। ये पशुओं के साथ, अपने पशुओं के समूह के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ प्रवास करते रहते हैं। इसी कारण और इनके एक स्थान पर निवास नहीं करने के कारण या हम कहें कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के कारण ही हम इन्हें चलवासी कहते हैं। चलवासी चरवाहे या इस व्यवस्था को चलवासी पशुचारण के नाम से जानते हैं, क्योंकि जब ये किसी एक स्थान पर रहते हैं और वहाँ पर की घास जो है वो आ, समाप्त हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, तो वो अपने पशुओं के समूह को आ, घास की या चारे की व्यवस्था के लिए उस स्थान पर लेके जाते हैं जहाँ पर उन्हें प्राकृतिक रूप से चारागाह उपलब्ध होता है। और मैं फिर से बोलना चाहूँगी कि इसी कारण से इन्हें चलवासी भी जो है वो कहा जाता है या इस व्यवस्था को चलवासी पशुचारण कहा जाता है। अब इस चलवासी पशुचारण के प्रमुख पशु कौन-कौन से होते हैं?
तो हम देखते हैं, हम फिर से अलग-अलग जलवायु क्षेत्र की बात कर रहे हैं। तो जलवायु क्षेत्र में भी आपके सामने ये पृथ्वी या ग्लोब आपको नज़र आ रहा होगा, या मैं कहूँ ये पूरा नक्शा विश्व का आपको नज़र आ रहा होगा। इसमें उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है ना, यहाँ पर, या मैं कहूँ कि पर्टिकुलर एक महाद्वीप की बात कर रही हूँ तो अफ्रीका का उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो है या उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, ये आपको मानचित्र पर बहुत अच्छी तरह से नजर आ रहा होगा। तो उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में गाय और बैल जो है ये प्रमुख पशु होते हैं जिन्हें यहाँ पर पाला जाता है। फिर दूसरा है आपका सहारा और एशिया का मरुस्थल। सहारा आपके अफ्रीका के रेगिस्तान है, अफ्रीका का हम ये कहें पूरे विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। और इसके साथ ही साथ एशिया का जो मरुस्थल है, फिर हम चाहे बात कर लें हमारे भारत के ही थार मरुस्थल की, है ना, तो यहाँ पर इन मरुस्थलीय क्षेत्रों में भेड़ और बकरी और इसके साथ ऊंट जो है वो विशेष रूप से इन्हें पाला जाता है। फिर तिब्बत और एंडीज के जो पर्वतीय भूभाग हैं, मतलब विश्व के जितने भी पर्वतीय भूभाग हैं उनमें भी जो तिब्बत और एंडीज का पर्वतीय भूभाग है वहाँ पर याक और लामा ये दो पशुओं का पालन किया जाता है। इसके बाद आर्कटिक, जो हम बहुत ठंडे क्षेत्र की बात करते हैं, तो पूरा आपका नीचे हम दक्षिणी गोलार्ध में आर्कटिक महाद्वीप या आर्कटिक के अलावा जो उत्तर का उप उत्तरी भूभाग है या आर्कटिक क्षेत्र है, यहाँ पर हम देखते हैं कि जो एस्किमोज हैं, यहाँ पर एक एस्किमोज जनजाति मिलती है। ये एस्किमो जो जनजाति है, ये रेंडियर जो है पशु, इनको पालते हैं और रेंडियर जो है वो एस्किमो की स्लेज गाड़ी होती है, इन स्लेज गाड़ी को खींचते हैं। इस पिक्चर में भी आपको साफ नज़र आ रहा होगा जो रेंडियर हैं वो स्लेज गाड़ी को खींचते हुए कैसे क्षेत्रों में, ध्रुवीय या बहुत ही ठंडे शीत प्रदेशों में। तो ये प्रमुख पशु हो गए जो चलवासी पशुचारण के अंतर्गत जिन पशुओं को पाला जाता है। तो विश्व के प्रमुख चलवासी पशुचारण के क्षेत्र हम देखते हैं। सबसे पहले हम उत्तरी गोलार्ध की बात कर लेते हैं। तो उत्तरी गोलार्ध में जो उत्तरी अफ्रीका है, उत्तरी अफ्रीका के अटलांटिक तट से होता हुआ ये जो पूरा क्षेत्र है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अरब प्रायद्वीप, और अरब प्रायद्वीप में जो अरब का मरुस्थल है, यहाँ से होता हुआ मंगोलिया और मंगोलिया से आगे होता हुआ ये पूरे चीन के मध्य हिस्से या मध्य चीन तक चला जाता है।
उसके बाद दूसरा प्रमुख क्षेत्र हम देखें तो जो यूरोप और एशिया का पूरा टुंड्रा प्रदेश है, यूरोप और एशिया या यूरेशिया का जो उत्तरी क्षेत्र है, ध्रुवीय क्षेत्र जिसे हम टुंड्रा प्रदेश कहते हैं, ये भी प्रमुख रूप से चलवासी चलवासी पशुचारण के प्रमुख क्षेत्र हैं। फिर हम दूसरा बात कर लेते हैं दक्षिणी गोलार्ध में। तो दक्षिणी गोलार्ध में हम देखें तो दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, यहाँ पर आपको पता होगा प्रमुख रूप से जो है कालाहारी और नामीबिया का मरुस्थल है इस क्षेत्र में। तो दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका और उसके बगल में हम देख रहे हैं मेडागास्कर, एक छोटा सा द्वीप है मेडागास्कर द्वीप, मेडागास्कर जिसे मालागासी के नाम से भी जानते हैं। तो ये दो प्रमुख क्षेत्र हैं जहाँ पर चलवासी पशुचारण का कार्य जो है वो किया जाता है। अब हम देखते हैं कि इसकी प्रमुख विशेषताओं में सबसे प्रमुख विशेषता ये जो है कि ये चारे और जल की खोज में ये जो चरवाहे हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं आपको। और ये किस लिए जा रहे हैं? चारे की, चारागाह की खोज में और जल की खोज में। एक जगह पर जहाँ पर ये रह रहे हैं वहाँ पर जब घास या चारा जो है पशुओं के लिए समाप्त हो जाता है या पानी कोई, पानी की कोई व्यवस्था नज़र नहीं आती, तो ये इसकी खोज में अपने पशुओं के साथ दूसरे स्थान की ओर जहाँ पर इन्हें चारागाह उपलब्ध हो, घास भूमि उपलब्ध हो, वहाँ पर प्रवास कर जाते हैं। और कई स्थान पर तो हम देखते हैं कि ये मौसम के अनुसार जो है वो प्रवास करते हैं, और जहाँ पर ये मौसम के अनुसार प्रवास करते हैं तो उसे ऋतु प्रवास कहा जाता है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से, और इसे लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में भी पूछा जा सकता है आपसे कि ऋतु प्रवास किसे कहा जाता है, या फिर आपसे इस, आ, इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि ऋतु प्रवास जो है वो कौन-कौन सी जनजातियां ऋतु प्रवास करती हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ऋतु प्रवास क्या है। तो जब आ, किसी क्षेत्र में कोई जनजाति या मानव समुदाय जो है वो अपने पशुओं के साथ आ, मौसम के अनुसार प्रवास करता है। अभी कैसे प्रवास करता है तो इसको हम थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ आप देख पा रहे होंगे एक पर्वतीय क्षेत्र आपको नज़र आ रहा है और इस पर्वत की चोटी के नीचे हम जाते हैं तो एक घाटी और घाटी के बाद एक आ, हमको समतल मैदानी क्षेत्र भी नज़र आ रहा है। तो हम क्या देखते हैं कि जब शीत ऋतु होती है या ठंड का मौसम होता है तो ठंड के मौसम में इस पूरे पर्वतीय क्षेत्र में ये जो पर्वतीय क्षेत्र है ये बर्फ से ढक जाता है, बर्फ से आच्छादित हो जाता है। तो वहाँ पर चारागाह भूमि या घास जो है वो उन वहाँ पर रहने वाली जो जनजाति है उन्हें चारागाह भूमि उपलब्ध नहीं हो पाती, क्योंकि पूरी पूरा जो धरातल है वो बर्फ से ढक जाता है। तो शीत ऋतु में ये जो जनजातियाँ हैं वो क्या करती हैं, निचले घाटी जो क्षेत्र होते हैं या मैदानी क्षेत्र की तरफ प्रवास कर जाती हैं। और ठीक इसके विपरीत जब ग्रीष्म ऋतु होता है, जब इन पर्वतीय क्षेत्रों की जो बर्फ है ये पिघल जाती है, तो वापस ये अपने क्षेत्र की तरफ मैदानों से या घाटी क्षेत्रों से इन पर्वतीय क्षेत्रों की तरफ जो है वो प्रवास कर जाते हैं। तो ऋतु के अनुसार प्रवास हो रहा है। शीत ऋतु में पर्वतीय क्षेत्र से निचली घाटी या मैदानी क्षेत्रों की तरफ, और ग्रीष्म ऋतु या गर्मी के मौसम में निचले घाटी या मैदानी क्षेत्र से ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों की तरफ जो है ये प्रवास करते हैं। अब हम टुंड्रा प्रदेश की बात कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छी तरह से मानचित्र पर टुंड्रा प्रदेश में जो लैप्स चरवाहे होते हैं, हाँ, टुंड्रा प्रदेश में जो जनजाति चलवासी पशुचारण का कार्य करती है, हाँ, उनका नाम है लैप्स। आपसे एक शब्द के रूप में ये प्रश्न पूछा भी जा सकता है कि टुंड्रा प्रदेश में कौन सी चलवासी जनजाति जो है वो निवास करती है, तो वो है लैप्स। तो टुंड्रा प्रदेश की जो लैप्स चरवाहे हैं या लैप्स जो जनजाति है, ये गर्मी के मौसम में उत्तर की ओर मतलब ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र की तरफ प्रवास करती है, उच्च अक्षांशों की तरफ, और वहीं जब शीत ऋतु या ठंड का मौसम होता है तो ये दक्षिण की तरफ आ जाती है या निम्न अक्षांशों की तरफ आ जाते हैं, जहाँ पर कोड़धारी वन जो है पाए जाते हैं, इन वनों की तरफ ये प्रवास करते हैं। ठीक इसी प्रकार हम अपने भारत में भी देखते हैं, हमारे भारत में भी आ, पूरा जो जम्मू कश्मीर का क्षेत्र है, हिमाचल के पर्वतीय क्षेत्र हैं या पूर्वोत्तर राज्यों में जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी जो है वो चलवासी जनजाति निवास करती है, जो चलवासी पशुचारण का कार्य करती है। और इसमें भी हम प्रमुख रूप से देखें गुज्जर है, बकरवाल है, ये जनजातियाँ आपको बहुत अच्छी तरह से इस मानचित्र पर इस पिक्चर के माध्यम से नजर आ रही होंगी, जो मैं कह रही हूँ गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भोटिया, ये प्रमुख भारत की जो है चलवासी पशुचारण करने वाली जनजातियां हैं। और ये भी प्रश्न आपसे जो है वो पूछा जा सकता है एक शब्द के रूप में कि भाई भारत में हिमाचल के जो प्रमुख रूप से चलवासी जनजाति कौन सी है या जम्मू कश्मीर में रहने वाली चलवासी जनजाति कौन सी है।
फिर हम देखते हैं कि ये तो क्षेत्र की बात हो गई, फिर इससे संबंधित जो हमने महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन पर चर्चा कर ली। अब देखते हैं कि जो चलवासी पशु पशुचारण है, इनकी संख्या में लगातार कमी आ रही है। तो चलवासी पशुचारण क्यों कम हो रहा है, ये प्राथमिक व्यवसाय में कमी क्यों आ रही है, ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है अति लघुत्तरी प्रश्न के रूप में। तो इसका, इसके दो प्रमुख कारण हैं। पहला तो हम देखते हैं जो राजनीतिक सीमाएं हैं उनका अधिरोपण कर दिया गया है, मतलब आ, कई देश जो हैं या आ, जो अलग-अलग देश हैं उनके द्वारा अपनी सीमाओं का निर्धारण कर लिया गया है और इन सीमाओं के अंदर जो बाहरी लोग हैं, बाहरी राज्यों के लोग हैं या बाहरी देशों के लोग हैं, हैं उनका जो आना जाना है वो प्रतिबंधित कर दिया गया है। तो इस कारण से भी इनकी संख्या में कमी देखी जा रही है। और दूसरा है नई-नई जो बस्तियां हैं या हम जिन्हें कहते हैं टाउनशिप, है ना, तो ये योजनाएं जो हैं, नई बस्तियों की योजनाएं जो हैं बनाई जा रही हैं। तो ये जो टाउनशिप प्लानिंग की जा रही है तो क्या हो रहा है कि पहले जहाँ पर चारागाह भूमि थी या जो घास भूमियाँ हमें मिलती थी, इन चारागाह भूमियों में या घास भूमियों में अब जो नए-नए उद्योग स्थापित कर दिए गए हैं, अधिवासीय क्षेत्र मतलब बस्तियां बसा दी गई हैं, मतलब चारागाह भूमियों का दूसरे चीज़ों में या उनका जो भूमि उपयोग है वो अलग कार्यों के लिए किया जा रहा है, जिसके कारण जहां पहले चारागाह थे अब वो दूसरे कार्यों में संलग्न हो गई है वो भूमि। तो चारागाह भूमि में निरंतर कमी होती जा रही है। इस कारण से भी जो है ये चलवासी पशुचारक जो हैं इनकी संख्या में हमें लगातार कमी देखी जा रही है। अब हम देखते हैं कि पहला जो पशुचारण के भी हमने दो वर्गीकरण देखे थे, पहला चलवासी पशुचारण जिस पर हमने अभी विस्तृत रूप में चर्चा की, बात की। अब दूसरा है ये आपका व्यापारिक पशुपालन। तो आ, जो हम चलवासी पशुचारण की बात किए थे उसके एकदम विपरीत होता है आपका व्यापारिक पशुपालन, जहां चलवासी पशुचारण में जो पशुपालक हैं, जो पशुओं को पालते हैं, वो स्थायी रूप से निवास नहीं करते एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ लगातार प्रवास करते रहते हैं। ठीक उसी प्रकार आ, हम कहें ठीक इसके विपरीत जो वाणिज्यिक पशुपालन का कार्य किया जाता है या वाणिज्यिक पशुपालन होता है, ये वाणिज्य के आधार पर या व्यवसाय के आधार पर, व्यापार के आधार पर पशुपालन इसमें किया जाता है। और ये पशुपालन जो है वो पूंजी प्रधान होती है, मतलब इसमें जो पशुओं का पालन किया जाता है या पशुओं को पाला जाता है वो इन पशुओं से प्राप्त पदार्थों के लिए इन्हें पाला जाता है। जैसे कि पशुओं से दूध प्राप्त किया जा रहा है, उन दूध से दूध से बने जो प्रोडक्ट हैं, उत्पाद हैं, वो बनाए जा रहे हैं। उन पशुओं के दूध से बने प्रोडक्ट तो उपयोग किए ही जाएँगे, <clears throat> उन्हें बाजार में बेचा जाएगा और आय प्राप्त की जाएगी। और साथ ही साथ जो ये पशु हैं उनकी खालों के लिए, उनकी हड्डियों का उपयोग करने के लिए, उनके दांतों के उपयोग करने के लिए भी इन्हें पाला जाता है। जैसे कि आपके पर्वतीय क्षेत्रों की हम बात कर लें तो जो पर्वतीय क्षेत्र हैं वहाँ पर यो जो याक और लामा या भेड़ें जो पाली जाती हैं ये ऊन के लिए पाले जाते हैं, है ना, उनसे ऊन प्राप्त किया जाता है। तो व्यापारिक पशुपालन के अंतर्गत हम देखेंगे कि जो भी पशुपालन या जिस पशु को भी पाला जाता है वो पूंजी प्रधान होता है, या हम कहें कि व्यापार या व्यवसाय के दृष्टिकोण से उन पशुओं को पाला जाता है और उनसे जो भी प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं, जो चीज़ें प्राप्त होती हैं, उन्हें बेचकर आय जो है वो प्राप्त किया जाता है, क्योंकि ये व्यापार या लाभ कमाने के उद्देश्य से किया जा रहा है या ये पशुपालन जो है वो पूंजी प्रधान है। अब इसमें क्या, इसकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, तो हम देखें कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि आ, कुछ पशुओं का जो समूह है ये एक स्थान पर आ, ही यहाँ पर आ, एक साथ दिखाई दे रहे हैं और इसके चारों तरफ जो है वो बाड़ेबंदी कर दी गई है। अब ये बाड़ेबंदी जो है वो लकड़ी से, पत्थरों से या ईंटों से, किसी भी पदार्थ से या किसी भी मटेरियल के माध्यम से की जा सकती है, लेकिन बाड़ेबंदी करके इन सभी पशुओं को एक साथ रखा जाता है। तो घेरा बना दिया गया है, उसके चारों तरफ जहां पर ये पशु रह रहे हैं दीवार खड़ी कर दी गई है जिसे बाड़ेबंदी कहते हैं। ये भी एक छोटा सा प्रश्न बनता है कि बाड़ेबंदी क्या है। तो आ, पहली बात तो हम ये देख रहे हैं पिक्चर के माध्यम से कि बाड़ेबंदी कर इन पशुओं को एक साथ रखा जा रहा है। तो इसकी एक विशेषता तो ये है कि एक निश्चित क्षेत्र में और एक विशाल क्षेत्र में, जिसे हम कई बार फॉर्म भी कहते हैं, यहाँ पर पशुओं को रखा जाता है या पशुओं का पालन किया जाता है। फिर हम देखें कि चारे की व्यवस्था के लिए, चारे की व्यवस्था के लिए जैसे चलवासी पशुचारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवास करते थे, लेकिन व्यापारिक पशुपालन में चारे की जो व्यवस्था है वो उसी स्थान पर उन पशुओं के लिए की जाती है। तो हम देखते हैं कि ये पशु जो हैं, इन पशुओं को वैज्ञानिक तरीके से पाला जाता है और इस इनकी जो है विशेष देख भी, देखभाल भी की जाती है। जैसे वैज्ञानिक तरीकों में इन पशुओं के देखरेख के लिए, इन पशुओं के प्रजनन का जो है वो ध्यान रखा जाता है। इनमें जो होने वाली बीमारियां हैं उनको नियंत्रित करने के लिए, उस बीमारी से बचाने के लिए जो अलग-अलग तरीके हैं वो यहाँ पर अपनाए जाते हैं।
इनकी प्रजनन दर को बढ़ाया जाता है या प्रजनन में सुधार के लिए प्रजनन का कार्य किया जाता है, जो इनकी नस्ल में सुधार का कार्यक्रम जो है ये अपनाया जाता है। तो जो भी आ, इन पशुओं को पाला जाता है या पालन का कार्य किया जाता है, उनमें सभी तरह से वैज्ञानिक तरीके जो हैं वो अपनाए जाते हैं। हाँ, आपके लिए एक छोटा सा प्रश्न बन सकता है। अभी मैं हमने जो बात की थी कि आ, इन पशुओं को एक बाड़े के अंतर्गत या हम कहें कि दीवार का एक घेरा बनाया जाता है और उसके अंतर्गत रखा जाता है, जिसे हम फॉर्म भी कह रहे हैं। और इसे जो उत्तरी अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका के प्रेरी में जब पशुओं को इस तरीके से रखा जाता है तो वहाँ पर उसे रेंच और पंपास में एस्टेंसिया के नाम से जाना जाता है इस रेंच को या बाड़ों को। प्रेरी में रेंच और पंपास में एस्टेंशिया। तो ये छोटा प्रश्न एक बन सकता है बोर्ड परीक्षा के हिसाब से। अब हम आगे बढ़ते हैं कि भाई आ, ये जो वाणिज्य पशुपालन किया जाता है इसमें विशेष रूप से उन्हीं पशुओं को पाला जाता है जो आ, वो क्षेत्र जो है जिन पशुओं के लिए अनुकूल है उन्हीं का ही पालन उस क्षेत्र में किया जाएगा। जैसे आ, हम व्यापारिक पशुपालन के अंतर्गत देखें आ, या वाणिज्य के हिसाब से व्या, व्यापार के हिसाब से किन पशुओं को पाला जाता है तो इसमें प्रमुख रूप से गाय है गाय है, बैल है, भेड़ है, बकरी है और घोड़े। इनसे जो इन सभी पशुओं से जो मांस प्राप्त होता है, उनकी जो खाल होती है, ऊन जो है, उनको वैज्ञानिक ढंग से संसाधित किया जाता है और डिब्बा बंद करके इन्हें बाजार में बेचा जाता है व्यापार के उद्देश्य से। अभी हमने कहा ना भाई पूंजी प्रधान है व्यापारिक पशुपालन, और ये जो पशुपालन का कार्य है वो व्यापार के उद्देश्य से ही किया जा रहा है। तो इनसे मिलने वाले जितने भी प्रोडक्ट हैं, जो भी पदार्थ हैं, उन सभी को संसाधित करके रखा जाएगा और उसके बाद डिब्बा बंद करके इन्हें बाजार में बेचा जाता है और उससे आय प्राप्त जो है वो की जाती है। अब हम देखते हैं कि जो वाणिज्यिक पशुपालन है इनके प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ऐसे तो बहुत सारे क्षेत्रों में जो है वाणिज्यिक पशुपालन किया जाता है, लेकिन प्रमुखतया हम बात करें तो न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड में जो पशुपालन है वो विशेष रूप से किया जाता है और हम ये कहें कि न्यूजीलैंड की अर्थव्यवस्था की आधारशिला या इस अर्थ, यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है उसका आधार ही जो है वो क्या है, पशुपालन। यहाँ पर सभी उत्पादों का क्या किया जाता है, निर्यात किया जाता है।
फिर दूसरे नंबर पे हम देखते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में आप मेरिनो भेड़ से बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। यहाँ पर मेरिनो भेड़ पाली जाती है और ये भेड़ जो है वो प्रमुख रूप से ऊन के लिए ही पाली जाती है और ऊन के साथ ही साथ यहाँ पर इन भेड़ों की जो मांस है इनका भी निर्यात किया जाता है। फिर हम बात कर लें अर्जेंटीना की, तो अर्जेंटीना में गाय का पालन किया जाता है और ये जो गायें हैं ये इस अर्जेंटीना के पंपास जो घास के मैदान हैं यहाँ पर इनको प्रमुख रूप से पाला जाता है। लेकिन आ, पंपास जो घास के मैदान है यहाँ पर आ, जो घास है इन घास को खाकर, ये नाम आप शायद परिचित भी होंगे, अल्फ़ा अल्फ़ा नाम की घास जो है वो यहाँ पर पाई जाती है पंपास घास के मैदान में। और इन घासों को खाकर जो वहाँ पर की गायें हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाती हैं। और इससे फिर जो इनके द्वारा प्रोडक्ट, फिर हम चाहे मांस की बात कर लें, फिर उनके द्वारा दो दूध दिए जाते हैं और दूध से फिर अलग-अलग जो है प्रोडक्ट जैसे दही हो गया, पनीर हो गया, इस टाइप के आइटम जो हैं वो बनाए जाते हैं और उन्हें बाज़ार में बेचा जाता है। ये तीन जो प्रमुख क्षेत्र थे, या हम बात करें कि जो भी पशुचारण का कार्य है वो पूरे महाद्वीप में, विश्व में जो अलग-अलग महाद्वीप हैं वहाँ जितने भी जो घास भूमियाँ हैं, घास के जो क्षेत्र हैं, वहाँ पर ये पशुपालन का कार्य किया जाता है। और जब हम विशेष रूप से व्यापारिक पशुपालन की बात कर रहे हैं तो यदि हम इसे महाद्वीपवार देख लें तो उत्तरी अमेरिका में जो प्रेरी का मैदान है या प्रेरी जो घास भूमि है, इसके उत्तर से दक्षिण की ओर हम चले जाएं पश्चिमी कनाडा, उसके बाद पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको, यहाँ पर पूरा उत्तर से दक्षिण तक जो है ये इसका विस्तार व्यापारिक पशुपालन का मिलता है हमें। इसके बाद हम दक्षिणी अमेरिका में आ जाते हैं तो दक्षिणी अमेरिका का जो ब्राज़ील का पठारी भूभाग है, इसके साथ ही हमने अभी बात की ही थी अर्जेंटीना की। अर्जेंटीना का जो पंपास घास भूमि है वहाँ पर। इसके बाद हम देख लें यही दक्षिणी अमेरिका में ही जो वेनेजुएला है, वेनेजुएला में जो लानोस घास भूमि है यहाँ पर। फिर हम आ जाते हैं अफ्रीका में, तो अफ्रीका में जो दक्षिण अफ्रीका है, दक्षिण अफ्रीका का जो वेल्ड घास का मैदान है यहाँ पर।
इसके बाद हम जब ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया में और ऑस्ट्रेलिया के साथ ही न्यूजीलैंड में जो यहाँ की शीतोष्ण घास भूमि है, यहाँ पर भी जो है ये व्यापारिक पशुपालन का कार्य किया जाता है। और इसके साथ यूरेशिया का जो स्टेपी घास भूमि है, ये स्टेपी घास के मैदान है, यहाँ पर भी व्यापारिक पशुपालन का कार्य किया जाता है। अब इन सब के अलावा जो कैस्पियन सागर है, कैस्पियन सागर के पूर्व में और जो अराल सागर है, अराल सागर के उत्तर में हम देखेंगे तो यहाँ पर भी व्यापारिक पशुपालन का कार्य किया जाता है। तो ये जो है ये प्रमुख क्षेत्र हैं जहाँ पर कि व्यापारिक पशुपालन का कार्य किया जाता है। तो हमने बात की, इसके अंतर्गत आपको ध्यान में रखना है कि रेंच को हमने देखा था कि प्रेरी और पंपास में किस नाम से पुकारा जाता है, या मैं ये कहूँ कि जो पशुओं के लिए बाड़े बनाए जाते हैं व्यापारिक पशुपालन में, आ, उनके नाम प्रेरी घास के मैदान में या पंपास में उन्हें किस नाम से पुकारा जाता है, ऋतु प्रवास क्या है, या आपसे पूछा जा सकता है कि व्यापारिक पशुपालन और चलवासी पशुचारण के क्षेत्र कौन-कौन से हैं या किन जनजातियों के द्वारा चलवासी पशुचारण का कार्य किया जाता है। तो ये पूरे मानचित्र में आपको मानचित्र की सहायता से उन क्षेत्रों को ध्यान में रखना है और इन छोटी-छोटी चीज़ों को, छोटी-छोटी बातों को भी आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी जनजाति क्या कार्य कर रही है, कौन से पशुओं का पालन करती है या अलग-अलग जलवायु क्षेत्र में कौन-कौन से पशुओं का पालन जो है वो किया जाता है।
अभी हमने देखा कि चलवासी पशुचारण क्या है और वाणिज्य पशुपालन क्या है। अब हम इन दोनों में अंतर पर बात कर लेते हैं। चलवासी पशुचारण, इसमें कुछ पॉइंट्स देखते हैं कि चलवासी पशुचारण की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं और उसके साथ ही हम देखेंगे कि वाणिज्य पशुपालन की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। नंबर वन है चलवासी पशुचारण, हम कह सकते हैं कि पुरानी दुनिया तक ही सीमित है और इसके मुख्य क्षेत्र जैसा आप मानचित्र पर देख पा रहे हैं, सहारा, पूर्वी अफ्रीका का तटीय भाग, दक्षिण पश्चिमी और मध्य एशिया और इसके साथ ही यूरेशिया में टुंड्रा का क्षेत्र और दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका और मालागासी, जिसे हम मेडागास्कर, मेडागास्कर भी कहते हैं, इसका पश्चिमी भाग आता है जहां पर चलवासी पशुचारण का कार्य किया जाता है।
चलवासी पशुपालक चारे और जल की खोज में एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते हैं। तीसरा हम देखते हैं कि ये पशु जो हैं वो प्राकृतिक रूप से बड़े होते हैं और किसी भी प्रकार से उनकी कोई विशेष देखभाल नहीं की जाती। नेक्स्ट पॉइंट है, चलवासी पशु पशुपालक जो होते हैं एक ही समय में अलग-अलग प्रकार के पशुओं को पालते हैं या रखते हैं। फिर है, चलवासी पशुपालन एक जीवन निर्वाह आर्थिक पद्धति है या जीवन निर्वाह पद्धति पर आधारित होती है, जिसमें स्थानीय खपत के लिए चाहे वो भोजन, वस्त्र, आवास और जीवन की अन्य सुविधाएँ जो हैं जुटाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, चलवासी पशुपालन जो है इस पद्धति में चारे की फसल नहीं उगाई जाती। जो प्राकृतिक रूप से चारागाह उपलब्ध होते हैं चलवासी पशुपालन में जो पशु पाले जाते हैं ये पशु पूरी पूरी तरह से या पूर्णतः प्राकृतिक रूप से उगने वाली जो घास है उसी पर निर्भर रहते हैं। अब हम बात करते हैं वाणिज्य पशुपालन या वाणिज्य पशुधन पालन की विशेषताओं पर। तो जैसा हमने देखा कि चलवासी पशुचारण किन क्षेत्रों में मिलते हैं, तो उसी प्रकार हम देखते हैं कि वाणिज्य पशुधन पालन है वो प्रमुख रूप से विश्व में उत्तरी अमेरिका के प्रेरी, मध्य अमेरिका के लानोस, दक्षिण अमेरिका के पंपास, दक्षिण अफ्रीका के वेल्ड और ऑस्ट्रेलिया के डाउन्स तथा न्यूजीलैंड के जो घास स्थल है वहाँ पर इस प्रकार का पशुपालन का कार्य किया जाता है। हम ये कह सकते हैं कि चलवासी पशुचालन पशुचारण जो है वो पुरानी दुनिया तक सीमित था, तो वाणिज्य पशुधन पालन जो है ये मुख्य रूप से नई दुनिया में प्रचलित है। फिर इसका दूसरा पॉइंट है, वाणिज्य पशुधन पालन एक निश्चित स्थान पर बाड़ों में किया जाता है और उनके चारे की व्यवस्था भी उसी स्थान पर स्थानीय रूप से की जाती है। नेक्स्ट है, पशुओं को वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार पाला जाता है, आ, उनकी विशेष देखभाल की जाती है। वहीं हमने चलवासी पशुचारण में देखा था कि वो प्राकृतिक रूप से बढ़ते हैं, उनकी कोई विशेष देखभाल नहीं की जाती। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, वाणिज्य पशुधन पालन उसी विशेष पशु को पाला जाता है जिसके लिए वो पर्टिकुलर जो एरिया है या जिस क्षेत्र पर वो पशुपालन का कार्य किया जाता है वो उस पशु के लिए अनुकूल होता है। फिर नेक्स्ट है, वाणिज्य पशुधन पालन में दूध, मांस, ऊन, खाल आदि का उत्पादन किया जाता है और ये जो उत्पादन से प्राप्त होते हैं ये सारी चीज़ें, इन सभी को अन्य क्षेत्रों के साथ व्यापार किया जाता है। लेकिन चलवासी पशुपालन में हमने देखा था कि वहाँ जो पशुपालन का कार्य होता है वो जीवन निर्वाह के लिए या मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किया जाता था।
वाणिज्य पशुधन पालन में प्राकृतिक घास की कमी होने से, यदि वहाँ पर प्राकृतिक रूप से घास की कमी हो जा रही है तो इस स्थिति में चारे की जो विशेष रूप से फ़सलें वहाँ पर उगाई जाती हैं और चारे के लिए फ़सल का चारे के लिए फ़सल की व्यवस्था की जाती है। लेकिन चलवासी पशुपालन में हमने देखा था कि वो पूरी तरह से प्राकृतिक रूप से उगने वाली घास पर निर्भर थे। रोपण कृषि के विभिन्न देशों में, विश्व के जो अलग-अलग देश हैं जहाँ पर ये रोपण कृषि का कार्य किया जाता है, वहाँ पर इसे अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। हाँ, स्थानांतरित कृषि को विश्व के अलग-अलग देशों में विभिन्न नामों से पुकारा जाता है। आइए हम देख लेते हैं कि अलग-अलग देशों में इनके क्या-क्या नाम हैं। तो पहले हिंदेशिया और मलेशिया, यहाँ पर इसे लदान कहा जाता है। हमारे उत्तर पूर्वी भारत में झूमिंग नाम से जाना जाता है। फिलीपाइंस में चेनगिन, मध्य अमेरिका और मैक्सिको में मिल्पा, वियतनाम में रे, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राज़ील में रोका और जायरे नदी की घाटी और इसके साथ ही मध्य अफ्रीका में इसे मसोले के नाम से जाना जाता है।